Hello friends, welcome to our new video of Vodafone Idea Limited. Friends, कुछ ही दिनों पहले, दो दिनों पहले एक अपडेट आया था 45,000 करोड़ का फंड रेज जो है Vodafone Idea करने वाला है उसके बारे में, और क्विकली मैंने आप लोगों को बताया था उसी समय सेवन मिनट्स के भीतर भीतर की ये अपडेट आया है। बट उसी के साथ साथ मैंने ये भी बोला था कि इतना बड़ा न्यूज़ आने के बावजूद Vodafone Idea के शेयर में हमें जो है गिरावट देखने को मिल सकती है, और रीजंस भी मैंने उसके पीछे के क्या है वो बताए थे, आप प्रीवियस वीडियो में जाके देख सकते हो। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको on time with crisp and clear information with हमारा जो एनालिसिस होता है या हमारा जो व्यू होता है उसके साथ मिलते रहता है। तो उसके लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो, ताकि आप जो है इस तरीके के न्यूज़ को इन डिटेल समझे और बड़े लॉसेस से बचे या फिर बड़े मुनाफे कैसे कमाने हैं उसके बारे में भी व्यू जो है हमारा ले सके। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे फ्रेंड्स, Vodafone Idea की बात करेंगे तो आज का सेशन हमें थोड़ा माइल्ड देखने को मिला। 14.05 का हाई बनाया, लो बनाया 13.40 का, और सेशन जो है न्यूट्रल क्लोज हुआ, ना नेगेटिव ना पॉजिटिव। It means कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव मोमेंटम आने की जो है संभावना Vodafone Idea के शेयर में आ सकती है because of same reason. 45,000 crore का जो फंड रेज करने वाली है Vodafone Idea, ultimately वो पॉजिटिव ही अपडेट है, बट यहाँ पे बहुत बड़े प्रॉफिट जो है ऑलरेडी थ्री एक्स तक के जो है इन्वेस्टर्स के थे, तो वहाँ पे काफ़ी बड़ी मात्रा में माल डंप किया गया है, ये मैंने आप लोगों को बोला था और वही हुआ है, क्योंकि डिलीवरी परसेंटेज देखोगे तो सिर्फ 20% के है, तो it means यहाँ पे डिलीवरी परसेंटेज काफ़ी लो है और वॉल्यूम ट्रेड हुआ था ऑलमोस्ट 150 करोड़ प्लस, एंड कल और आज की सेशन में ऑलमोस्ट 85 करोड़ का वॉल्यूम, तो दोनों दिनों में वॉल्यूम काफ़ी अच्छा ट्रेड हुआ है, कंपेरेटिवली डिलीवरी परसेंटेज काफ़ी लो है। अब हम बात करते हैं फ्रेंड्स ऐसे रिपोर्ट के बारे में, जो रिपोर्ट आप अगर इन डिटेल समझोगे तो फ्यूचर में ये शेयर मल्टी बैगर बन सकता है, अगर कंपनी की मैनेजमेंट जो जो चीज़ें बोल रही है रिपोर्ट में वो सही से एग्जीक्यूट कर पाते हैं तो। अदरवाइज यहाँ पे फिर से ये शेयर हमें अगर सिंगल डिजिट में देखने को मिला तो उसमें कोई सरप्राइज नहीं होगा। तो उस अपडेट को कवर करते हैं क्विकली। देखिए, Vodafone Idea's twenty के बीस हज़ार crore equity fund raise likely to be mix of FPO and preferential allotment to promoter. तो यहाँ पे आप देखिए कि जो यहाँ पे फंड रेज किए जाने वाला है वो एफपीओ के तौर पे और प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट के तौर पे एज अ कॉम्बिनेशन किया जाने वाला है, यहाँ पे ये बोला जा रहा है। तो फ्रेंड्स, इसके बारे में एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन आने वाली है सेकेंड अप्रैल को कि अप्रूवल लेंगे ये जो शेयर होल्डर्स है उनसे और इस पर्टिकुलर चीज़ को एग्जीक्यूट किया जाएगा। अगर यहाँ पे आप देखोगे तो ये जो 20,000 करोड़ रेस किए जा रहे हैं वो क्या चीज़ के लिए रेस किए जा रहे हैं? Mainly by June it Looks to shore up finances for much delayed 5G rollout and strengthening 4G services. तो मेन मोटिव इस 45,000 करोड़ के इन्वेस्टमेंट का पीछे सिर्फ यही है, 5G को रोल आउट करना चाह रहे हैं और 4G services को जो है यहाँ पे वो और स्ट्रेंथन करना चाह रहे हैं। फ्रेंड्स, इतनी डिफ़िकल्टीज़ के बावजूद आप लोगों को बता दूं, Vodafone Idea जो है यहाँ पे इंडिया का थर्ड लार्जेस्ट टेलीकॉम सेक्टर का प्लेयर है, जिसके पास अभी भी काफ़ी अच्छा सब्सक्राइबर बेस है। कुछ दिनों पहले एक वीडियो बनाया था मैंने और उस वीडियो में मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था कि किस तरीके का जो है यहाँ पे सब्सक्राइबर काउंट अवेलेबल है फिलहाल वोडाफोन के आस पास। तो अगर यहाँ पे स्ट्रेंथ करते हैं फोर जी सर्विसेज और फाइव जी रोल आउट्स ये 45,000 करोड़ का फंड रेस करने के बाद, तो डेफिनेटली एक अच्छी रैली आ सकती है शेयर में। और जो भी हमारे सब्सक्राइबर है जिन्होंने इस पर्टिकुलर शेयर को फाइव टू सिक्स रुपीज़ या फोर टू फाइव रुपीज़ के बीच में खरीदा है, लॉन्ग टर्म के लिए उनको बिल्कुल भी पैनिक होने की ज़रूरत नहीं, मैं हमेशा से कहता हूँ, क्योंकि फ्यूचर में उनको तो बहुत बढ़िया रिटर्न मिलने वाले हैं अगर ये सारी चीज़ें Vodafone Idea का मैनेजमेंट कर पाता है तो। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे इस एफपीओ के बाद सबसे लार्जेस्ट शेयर होल्डर अभी गवर्नमेंट रहेगा with 33% stake in Vodafone Idea. और गवर्नमेंट ने कुछ मंथ्स पहले ही काफ़ी क्लियरली कहा है कि वो किसी भी तरीके से इंटरेस्टेड नहीं है उनके स्टेक किसी एंटिटी को या फिर से Vodafone Idea को बेचने के लिए। उन्होंने as a long term perspective in particular stakes को खरीदा है। तो यहाँ पे कोई ऐसा अभी तक न्यूज़ नहीं है कि Vodafone Idea में गवर्नमेंट उनके स्टेक बेचना चाहता है। तो यहाँ पे Vodafone Idea ने जो है ऑथराइज्ड मैनेजमेंट और बैंकर्स को भी जो है अपॉइंट कर दिया है इस पर्टिकुलर फंड रेस को एग्जीक्यूट करने के लिए। और जैसे कि मैंने बोला, यहाँ पे शेयर होल्डर्स के साथ 2 अप्रैल को, यानी यहाँ से ठीक 31 डेज के बाद मीटिंग होने वाला है और उस मीटिंग के बाद जो है मुझे ऐसा लगता है अच्छी खासी रैली आ सकती है, क्योंकि कंपनी यहाँ पे जो है जो मेन क्राइटेरियाज है जिनके ऊपर इनका ग्रोथ जो है फ्यूचर में डिपेंड करता है उनके ऊपर काम करने वाले हैं। और उनके ऊपर अगर ये अच्छे से काम कर लेते हैं तो डेफिनेटली ये कॉम्पिटिटिव बनेंगे उनके जो राइवल्स है जियो एंड भारती एयरटेल। तो यहाँ पे भी रिपोर्ट में यही बोला जा रहा है कि ये जो इक्विटी फंड रेज है ये इनकी जो सर्विसेज है उनको स्ट्रेंथ करके ये मैच करने के लिए है जो राइवल्स है इनके जियो एंड भारती एयरटेल की सर्विसेज। अगर थोड़ा बहुत भी क्लोज टू चले जाते हैं या फिर रिटेंशन हो जाता है Vodafone Idea के सब्सक्राइबर बेस का, तो एक अच्छा खासा जो है बेनिफिट होगा Vodafone Idea को, क्योंकि उसके बाद कंपनी डेफिनेटली काम करेगी नए सब्सक्राइबर्स ऑनबोर्ड करने के लिए, जिसमें Vodafone Idea काफ़ी माहिर है। हमने पास्ट हिस्ट्री में भी ये सारी चीज़ें देखी है। तो यही सारी इंपॉर्टेंट डिटेल्स थी फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में। Thank you so much for watching this video.